दोस्तों, अक्सर ब्रेकअप के बाद लोग समझ ही नहीं पाते कि हम क्या करें, कैसे हम जिए। उनको लगता है कि उनकी ज़िंदगी एकदम बिखर गया है, टूट चुका है, अब हम जी ही नहीं सकते हैं। और ऐसा भी देखा जाता है कि ब्रेकअप के बाद बहुत से लवर्स ऐसे करते हैं कि वो अपनी जान लेने की कोशिश करते हैं। तो ये बहुत ही गलत बात है, बहुत ही बुरी बात है, बहुत ही ख़तरनाक बात भी है। तो आज मैं आपको बताऊँगी कि ब्रेकअप के बाद कौन कौन से कॉमन गलतियाँ होते हैं जो आप लोग करते हो और ऐसी गलती आपको नहीं करनी चाहिए। और ये वीडियो अगर आप पूरा वॉच कर लिए ना तो ऐसा भी हो सकता है ये वीडियो में कही गई पॉइंट्स का अगर आप अच्छे से समझोगे, फॉलो करोगे ना, तो जिसके साथ आपका ब्रेकअप हुआ है वो पार्टनर वापस भी आ सकता है। तो कौन सी कॉमन गलती आपको नहीं करना है, चलिए ध्यान से समझ लीजिए। पहला जो बात है ना ये है, आप लोग क्या सोचते हो कि हमारी ज़िंदगी ख़त्म हो गया है, मतलब हम एकदम बिखर गए, टूट गए, हम मर जाएंगे, हम ये करेंगे वो करेंगे, हम मतलब पता नहीं क्या करेंगे, ब्रेकअप हो गया मतलब सब कुछ चला गया। तो आप एक चीज़ सोचो, आपकी जब मान लो आप 19 साल की एज में प्यार करना शुरू किए थे, ठीक है, तो अभी आपकी 20 साल एज है, एक साल के बाद आपका ब्रेकअप हो गया, तो आपको लग रहा है ज़िंदगी ख़त्म हो गया। तो आप ये बताओ 19 साल से पहले क्या आप ज़िंदगी नहीं जी रहे थे? क्या आपको और भी लोग जो है वो प्यार नहीं करते, आपके मम्मी पापा, भाई बहन, आपके दोस्त लोग, ठीक है। अगर एक सिंगल पर्सन की ब्रेकअप से आप इतना दुखी होते हो तो आप ज़िंदगी बहुत बड़ी है, उसको आप कैसे जियोगे, कैसे चलोगे आप? और ये ब्रेकअप एक छोटी सी घटना है, आपकी लाइफ बहुत ज़्यादा बड़ी है। तो इसको हमेशा याद रखना, ब्रेकअप के बाद कभी भी इतना नहीं उठ जाना अंदर ही अंदर कि आपको लगे कि ज़िंदगी ही ख़त्म हो गई, ठीक है। है दोस्तों पहली पॉइंट। अब दूसरा गलती क्या लोग करते हैं, रोते हैं, गिड़गिड़ाते हैं, माफ़ी मांगते हैं। मतलब जिसके साथ ब्रेकअप हो गया है ना, उनके सामने रो के गिड़गिड़ा के माफ़ी मांग के एकदम मतलब हद ही कर देते हैं। आप एक चीज़ समझो, अगर किसी के दिल में आपके लिए कोई भी प्यार नहीं है तो उसके सामने रो के गिड़गिड़ा के भला क्या होने वाला है। तो आप अपनी जो सेल्फ रेस्पेक्ट है ना उसको एकदम गला घोट के मार देते हो और उनके पास जाते हो भीख मांगने के लिए। तो दोस्तों प्यार कभी भीख मांग के हासिल नहीं किया जाता है। तो आप ये रोना धोना, गिड़गिड़ाना, माफ़ी मांगना, ये सब भी आपकी गलती में से है जो कि ब्रेकअप के बाद आम है, जो आप लोग करते ही हो, तो इसको भी आपको नहीं करना है। तीसरी बात क्या है, बार बार आप लोग क्या करते हो, व्हाट्सअप के लास्ट सीन चेक करते हो। ये बहुत ही बड़ी गलती है, साइकोलॉजिकली बहुत ज़्यादा इफेक्ट करता है आपके दिमाग में। जैसे आप उनका लास्ट सीन चेक करते हो तो ब्रेकअप चाहे कितना भी दिन हो गया, आप कभी उनको नहीं भूल पाओगे और कभी आप मूव ऑन नहीं कर पाओगे। तो ये आपकी तीसरी बड़ी गलती है जो कि ब्रेकअप के बाद आप करते हो। तो डेफिनेटली आपको लास्ट सीन नहीं चेक करनी है। अब आप ये कह सकते हो कि मुझे उसका जो है ना प्रोफाइल में जाने का इच्छा होता है, जैसे जाते हो तो लास्ट सीन तो वैसे ही आ जाता है। तो ऐसे बहाने देने से कोई फ़ायदा नहीं है। अब अपना जो लास्ट सीन है ना उसका हाइड कर दो तो आपको दूसरे का भी नहीं दिखेगा। आप कुछ भी कर सकते हो, लेकिन लास्ट सीन मत चेक करो अगर आपको उनके साथ ब्रेकअप हो गया है तो, ठीक है। चार नंबर क्या गलती कर देते हो आप लोग, मान लो वो आपको ब्लॉक कर दिया है, ठीक है, वो आपसे बात नहीं करना चाहते हैं, उनकी इंटरेस्ट आपके ऊपर से बिल्कुल चला गया है, लेकिन फिर भी आप क्या करते हो, आप मैसेज करते हो, कहाँ से, दूसरी आईडी बना लेते हो, अब आप दोस्त से फ़ोन ले लेते हो, फिर उनके फ़ोन से मैसेज करते हो, दोस्तों के फ़ोन से कॉल करते हो, कहीं और एसटीडी बूथ से आप कॉल करते हो, मतलब कुछ भी करके आप ब्लॉक होने के बाद भी उनके साथ कम्युनिकेट करने की बहुत ही ज़्यादा कोशिश करते हो। ये है आपकी चार नंबर गलती जो कि आपको नहीं करना चाहिए। देखिए, सब कुछ आपके प्यार जो है ना वो भी एक लिमिट में होना चाहिए, ठीक है, अनलिमिटेड कुछ भी अच्छा नहीं होता है। तो आप क्या कर दिए हो, अनलिमिटेड उनको प्यार कर दिए हो और अनलिमिटेड अपना जो इंटरेस्ट ना उनके ऊपर आप शो करते हो। इसकी वजह से क्या होता है, वो कभी भी आपको खोने का जो वैल्यू है ना उसको समझ में ही नहीं आता है और इस वजह से और भी चांसेस नहीं होता है कि वो आपकी ज़िंदगी में वापस लौट के आए। तो ये बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है कि आप उनके पीछे ऐसे मत पड़ जाओ कि वो एकदम से इरिटेट हो जाए, ठीक है। पाँच नंबर क्या गलती है, मैक्सिमम बॉयज़ ये गलती करते हैं, जैसे उनका ब्रेकअप हो जाते हैं वो सबको छोड़ के बस नशा करने लग जाते हैं, मतलब सिगरेट, शराब और भी कई तरह के नशे हैं, तो वो उनमें इन्वॉल्व हो जाते हैं और वो सोचते हैं कि नशा करके हम सामने वाले को भूल जाएंगे, हम ब्रेकअप की दर्द है ना वो भूल जाएंगे। लेकिन दोस्तों आप ये भूल जाते हो, नशा आपको टेम्पररी खुशी दे सकता है, फिर नशा आपको थोड़ी देर के लिए भुला सकता है, लेकिन परमानेंटली नहीं भूल पाओगे आप। और जैसे ही वो नशा आपका छूट जाएगा ना तो और भी डीपली ज़्यादा होके वो याद आएंगे और फिर क्या करोगे आप, और ज़्यादा नशा करोगे, फिर एक एक करके आप अपने लंग्स, किडनी सब कुछ ख़राब कर दोगे। तो इसका क्या फ़ायदा है? आपको एक शरीर मिला है जिसके अंदर आप रहते हो, आपकी आत्मा जिसके अंदर रहता है, उसको जो है ना आप रेस्पेक्ट करो। अपने शरीर के साथ जो है ना आप अत्याचार करते हो, इसको टॉर्चर कहते हैं अगर आप नशा करते हो तो। तो ये सब करना बंद करो और आप ऐसा सोचो कि आप ऐसे एक इंसान के लिए ऐसा कर रहे हो जिनके लाइफ में आपका कोई वैल्यू ही नहीं है, जिनको कोई फ़र्क नहीं पड़ता है कि आप नशा कर रहे हो, आप मर रहे हो, आप रो रहे हो, आप गिड़गिड़ा रहे हो, उनको कोई फ़र्क नहीं पड़ता। और ऐसे एक रियल इंसान के लिए आप अपनी लाइफ बर्बाद कर रहे हो, तो आप सोच सकते हो आप कितना ज़्यादा गलत करते हो। तो ये नशा करने का जो डिसीजन है ना, ये बहुत ही वर्स्ट डिसीजन है, ठीक है। लास्ट पॉइंट में आ जाते हैं और ये बहुत ही ज़्यादा वर्स्ट काम है, ठीक है। मतलब नशा करना तो है ही, इससे भी ज़्यादा खतरनाक, गलत और सबसे बदतर काम है ये है आप लोग अपनी जान लेने के लिए सोचते हो। ये तो मतलब बहुत ही ज़्यादा घटिया काम है। ऐसे इंसान के लिए अपना लाइफ ख़त्म करना चाहते हो जिनके लिए आपका मरना या फिर ज़िंदा होना कोई वैल्यू ही नहीं रखता है, तो आप समझ सकते हो आप कितने बड़े मूर्ख हो अगर आप ऐसा सोचते हो कि अगर मेरे पार्टनर मेरे साथ नहीं है या फिर मुझे छोड़ के चले गए हैं तो मुझे मर जाना चाहिए, तो आप बहुत बड़े मूर्ख हो। जी हाँ दोस्तों, सही सुन रहे हो, क्योंकि ऐसे सोच एक मूर्ख के दिमाग में ही आ सकता है। क्योंकि जो बुद्धिमान होगा ना वो ये सोचेंगे ठीक है तुमने मुझे छोड़ दिया ना, मैं एक दिन ऐसे मुकाम पे पहुंचूंगा या फिर पहुंचूंगी जब मुझे देख के तुम पछताओ कि मैंने क्या हीरा खो दिया है। ठीक है, ये एक बुद्धिमान व्यक्ति जो है ना वो सोचते हैं। इसीलिए मैं ये वीडियो बनाई ताकि आप लोग ऐसे सोचो, जिसके लाइफ में आपके लिए कोई वैल्यू है उनके बारे में सोचो। आप अपने पेरेंट्स के बारे में सोचो जो आपकी तरफ देख के ही जी रहे हैं, उन पेरेंट्स के बारे में सोचो। आप उन भाई बहन के बारे में सोचो जो आपके लिए कितना सोचते हैं, कितना प्यार करते हैं, कितना परवाह करते हैं, कितना रिस्पेक्ट करते हैं। आप इनके लिए सोचो जिनके पास आपके लिए कोई फीलिंग्स नहीं है, कोई कदर नहीं, कोई रेस्पेक्ट नहीं है, कोई लव नहीं है, कुछ नहीं है, आप उसके लिए अपना जीवन लेने को चले हो, तो इसको आप क्या कहोगे? पागलबंदी है ना, मूर्खता है। तो ऐसा मूर्खता आपको बिल्कुल ही नहीं करना चाहिए, ठीक है। तो दोस्तों वीडियो को एक लाइक ज़रूर कर दो और सब में शेयर कर दो, जितना हो सके शेयर कर दो, ताकि ये सबको पता चले। तो ब्रेकअप एक आम बात है जो कि होता रहता है, लेकिन ब्रेकअप के बाद किसी का ज़िंदगी नष्ट ना हो, कारण से इस वीडियो को ना बहुत ज़्यादा आप शेयर कर दो। दोस्तों आज के लिए इतना ही, मिलता है नेक्स्ट वीडियो में। और मेरे साथ अगर डायरेक्ट कॉल पे बात करना चाहो तो कॉल मी फॉर एप्लीकेशन सब कर सकते हो। और अगर ऐसे वीडियोस आप रेगुलरली चाहते हो तो Sreeparna Sree चैनल को सब्सक्राइब करके बेल वाला आइकॉन दबा लीजिएगा। तो दोस्तों मिलता है नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।